Hello everyone, my name is Yash Maheshwari and welcome to my YouTube channel. So यहाँ पे भाई MIB का वीडियो आ चुका है, वीडियो 4। अगर आपने अभी तक पहले के तीन वीडियोस नहीं देखे हैं तो जल्दी से देख लीजिए, और अगर आप पहले के तीन वीडियोस देख चुके हैं तो आपको पता है ये MIB क्या है। MIB का मतलब है most important board questions for class twelfth 2022 session. So जो बच्चे बोर्ड्स देने वाले हैं अप्रैल महीने में जो स्टार्ट हो रहे हैं, उन बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो ISC बोर्ड में आ सकते हैं, बहुत ज्यादा चांसेस है उनके आने के, वो क्वेश्चंस मैं यहाँ पे कवर करा रहा हूं। बच्चों की डिमांड पे भाई इंटीग्रल्स के कुछ क्वेश्चंस लेके आया हूं। सो बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि सर 6 नंबर में इंटीग्रेशन में क्या आ सकता है, ये हेल्प कर दीजिए। तो बस ये वीडियो आपके लिए ही है। यहां पे मैं कुछ क्वेश्चंस लेके आया हूं जिससे एक पर्टिकुलर टॉपिक आप समझ जाएंगे और उस पर्टिकुलर टॉपिक में आप छक्के मार देंगे और बिल्कुल सही आंसर आएगा, आप किसी भी क्वेश्चन को करिए तो। राइट। सो आज हम लोग इंटीग्रेशन का एक टाइप ऑफ क्वेश्चन करने वाले हैं जिसको हम लोग कहते हैं partial fraction. So partial fraction वाले जो क्वेश्चंस होते हैं, आज हम उन क्वेश्चंस को खत्म करने वाले हैं। खत्म मतलब बिल्कुल खत्म करने वाले हैं। और अगर आपने ये वीडियो पूरा देखा तो आपको एक एक चीज समझ में आएगी पार्शियल फ्रैक्शन वाले क्वेश्चंस की। एंड और तो और अगर ये 6 नंबर में आया, जिसके आने के बहुत ज्यादा चांसेस है, तो 6 में 6 नंबर पक्के हैं, 100% है। चलिए भाई स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। पहला क्वेश्चन हमारा, सो पहला क्वेश्चन हमारा कह रहा है integration of x square upon x square minus four x plus three d x. इसका इंटीग्रेशन करना है भाई। कैसे करेंगे इसका इंटीग्रेशन, तो समझिए, कभी भी अगर किसी भी क्वेश्चन में degree of numerator is greater than equal to the degree of denominator, किसी भी क्वेश्चन में आपको, चाहे वो पार्शियल फ्रैक्शन का हो चाहे वो सब्स्टिट्यूशन का हो, कोई भी क्वेश्चन हो, अगर आपको फ्रैक्शन के फॉर्म में दिया हुआ है फंक्शन जिसमें एक न्यूमरेटर है और डिनोमिनेटर है, and the degree of numerator is greater than equal to the degree of denominator. Degree का मतलब क्या होता है? डिग्री का मतलब होता है मैक्सिमम पावर। जैसे यहाँ पे मैक्सिमम पावर 2 है, यहाँ पे मैक्सिमम पावर 2 है, दोनों की जो पावर है वो सेम है। तो इस केस में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग डिनोमिनेटर से डिवाइड करेंगे न्यूमरेटर को। तो जैसे एल्जेब्राइक फंक्शंस को बचपन में डिवाइड करना सीखा था, वही चीज हम लोग यहां पे करेंगे। X square will be divided by x square minus four x plus three. तो इसको जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा 1 times, so x square minus किया तो ये आ जाएगा four x minus three. So remainder में आ जाएगा हमारा फोर एक्स माइनस थ्री। सो ये हो गया हमारा क्वेश्चंट, ये हो गया हमारा रिमाइंडर और ये हो गया हमारा डिवाइजर। तो जब हमको डिवाइड कर लेंगे उसके बाद हम लोग इसको लिखेंगे कुछ इस फॉर्म में, q plus r upon d, this is the standard form, quotient plus remainder upon divisor। इस फॉर्मेट में लिख लेंगे तो इसको हम लोग इस पूरे फंक्शन को we can write it as quotient क्या है 1 plus remainder is 4x minus 3 upon divisor is x square minus 4x plus 3 टोटल का dx। सो टोटल का हम लोग यहाँ पे क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन कर देंगे, टोटल को इंटीग्रेट कर देंगे, ठीक है। अब जगह कम है, यहाँ पे आपको समझ में आ गया है, अभी मैं इसके आगे करके आपको दिखाता हूं। अगर ये डिवीजन करना नहीं आता एल्जेब्राइक फंक्शंस का तो भाई नीचे कमेंट में लिख देना, इसके लिए भी आपके लिए एक वीडियो तैयार कर देंगे, ठीक है। अभी क्या करेंगे, देखो वन का इंटीग्रेशन तो बहुत इजी है, कर लेंगे, तो इसको I one ले लेते हैं और इस वाले पार्ट को ले लेते हैं I to. अब अगर हम लोग I one यहां से अगर सॉल्व करेंगे तो I one की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहां से ये हो जाएगा integration of one d x. So one का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, x plus c. So I one की जो वैल्यू आ गई that is equals to x plus c. Now let's move to the next part, I two. I two को हम लोग वैल्यू फाइंड आउट करते हैं, सेकेंड इंटीग्रल की वैल्यू। अब इसकी वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम इसको क्या लिख सकते हैं, सो हम इसको लिख सकते हैं integration of the numerator that is four x minus three d x divided by the quadratic equation x square minus four x plus three. अब देखो सबसे पहले आपको क्वेश्चन देख के ये पता नहीं चलेगा कि ये क्वेश्चन पार्शियल फ्रैक्शन का है, सब्स्टिट्यूशन का है या किसी और तरीके का है भाई, क्योंकि क्वेश्चन वहां पे जब बोर्ड में दिया जाएगा तो बताएंगे थोड़ी ना कि ये पार्शियल फ्रैक्शन से सॉल्व करना है। तो कैसे आप आइडेंटिफाई करेंगे कि ये क्वेश्चन किस टाइप का है? तो टाइप को आइडेंटिफाई करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले हिट एंड ट्राई मेथड लगाइए। सबसे पहले कोशिश कीजिए क्या ये सब्स्टिट्यूशन से हो सकता है। तो सब्स्टिट्यूशन के केस में अगर हम डिनोमिनेटर को टी के बराबर लें तो डिफरेंशिएट करके आएगा टू एक्स माइनस फोर, पर भाई ऊपर तो टू एक्स माइनस फोर आ ही नहीं रहा है, इसका मतलब है सब्स्टिट्यूशन से तो नहीं हो पाएगा। दूसरा मेथड, नीचे क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, चलो ट्राई करते हैं इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को फैक्टराइज करने की। क्या हम इसके फैक्टर्स के फॉर्म में इसको ब्रेक कर सकते हैं? सो, हमको प्रोडक्ट चाहिए थ्री, सम चाहिए minus four, so minus three और माइनस वन के फॉर्म में आ जाएगा ये। सो, इसको लिख सकते हैं हम लोग integration of four x minus three d x divided by x square minus x minus three x plus three. तो भाई स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म, बचपन वाला तरीका याद है क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने का, तो वही किया है हमने, माइनस फोर एक्स को स्प्लिट किया है as minus x and minus three x. So this will become integration of four x minus three upon x minus one into x minus three d x. तो हमने क्या किया, इस पूरे फंक्शन को कुछ इस तरीके से ब्रेकआउट कर लिया। तो जो नीचे डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक इक्वेशन थी इसको हमने क्या कर लिया, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हमने कन्वर्ट कर लिया, इसको फैक्टराइज कर लिया बेसिकली। Now इसको लिख सकते हैं four x minus three d x total upon x minus one times x minus three. अब अगर ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट से कंपेयर किए जाए तो देखो पार्शियल फ्रैक्शन में कुछ स्टैंडर्ड फॉर्मेट्स दिए हैं before the starting of the exercise. ये कुछ जो फॉर्मेट है ये मैंने अपने यूट्यूब के वीडियो में भी समझाया है कि कौन-कौन सी चीजें हैं, कौन-कौन से फॉर्मूले हैं जिस फॉर्मूले के वो यूज करके हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहां पे जो फॉर्मूला यूज होने वाला है वो है a upon x minus one plus b upon x minus three. यहाँ पे ए और बी क्या है, यहाँ पे ए और बी है हमारे कॉन्स्टेंट्स, और इन कॉन्स्टेंट्स की हमको वैल्यू निकालनी है। इन कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो देखिए अगर यहाँ पे अपन एलसीएम लेंगे ना तो न्यूमरेटर वाले पार्ट को सिर्फ हम लोग इक्वेट करेंगे। So this will become four x minus three is equals to a times x minus three plus b times x minus one. कैसे किया भाई, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, जैसे एलसीएम लेते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई किया यहाँ पे। So a times x minus three plus b times x minus one किया, नीचे x minus one x minus three था, यहाँ पे भी x minus one x minus three आएगा, तो इसको कंपेयर करने की जरूरत ही नहीं है, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से कंपेयर करना है, दैट्स it, right. अभी क्या करेंगे, अभी इसको सॉल्व करने के लिए देखो हमको ए और बी की वैल्यू निकालनी है। सो ए और बी की वैल्यू अगर बुक के हिसाब से देखा जाए तो एक तरीका अलग है, मैं जो तरीका बता रहा हूं छोटा, सबसे आसान, सबसे प्यारा नन्ना मुन्ना सा तरीका है और डायरेक्टली आपकी वैल्यू आ जाएगी ए और बी की। करना क्या है आपको, आप यहां पे एक्स की कोई ऐसी वैल्यू पुट करो जिससे या तो ये वाला फैक्टर जीरो हो जाए या ये वाला फैक्टर जीरो हो जाए। तो भाई x की ऐसी कौन सी वैल्यू यहां पे रखें कि ये जो पूरा का पूरा टर्म है ये जीरो हो जाए। तो भाई हमको पता है x की जगह अगर थ्री रख देंगे तो थ्री माइनस थ्री जीरो हो जाएगा, खल्लास हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। अच्छा, अब x is equal to three पूरी इक्वेशन में डाल देते हैं। सो ये हो जाएगा फोर थ्री ज़ा twelve minus three that is equals to nine, और यहां पे थ्री रखेंगे ये जीरो हो जाएगा, यहां पे थ्री माइनस वन रखेंगे तो ये आ जाएगा two. So two times b is equals to nine, so b की वैल्यू क्या आ जाएगी nine by two. So the value of b is nine by two. हमको b की वैल्यू मिल गई, अभी a की वैल्यू निकालनी है। अब a की वैल्यू निकालने के लिए ये वाला टर्म पूरा हटाना है यहां से। अब b वाले टर्म को कैसे हटाएं, तो ऐसा क्या वैल्यू रखें x की जगह कि ये फैक्टर जीरो के बराबर आ जाए। सो x की जगह अगर हम पुट कर दें वन के बराबर तो क्या होगा, एलएचएस में ये हो जाएगा four minus three that is equals to one, और यहां पे आ जाएगा माइनस का टू ए, क्योंकि वन माइनस थ्री करेंगे तो माइनस का टू आएगा और ये वन माइनस वन खल्लास जीरो, राइट। सो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी यहां से minus one by two. So we got the values of a and b. बस ए और बी की वैल्यू निकालनी है और कुछ नहीं करना है, यहां सब्सटीट्यूट कर देना और इंटीग्रेट कर देना। आप कैसे करेंगे यहां पे करके दिखाता हूं आपको। सो, इसको इंटीग्रेट करने के लिए अपन क्या करेंगे, जो हमारा स्टैंडर्ड फॉर्मेट हो गया वो कुछ इस प्रकार से हो गया। ए की वैल्यू कितनी आ गई, ए की वैल्यू आ गई माइनस का one by two upon x minus one d x plus b की वैल्यू कितनी आ गई nine by two x minus three d x. अच्छा, बच्चों के मन में ये सवाल आ सकता है कि सर आपने ए के नीचे x minus वन लिखा है, बी के नीचे x minus थ्री लिखा है, अगर हमने उल्टा कर दिया तो, मतलब हमने यहाँ x minus थ्री लिख दिया और यहाँ x minus one लिख दिया तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जो मेरी ए की वैल्यू आ रही है वो आपकी बी की वैल्यू आएगी, जो बी की वैल्यू आ रही है वो ए की वैल्यू आ जाएगी, स्वैप हो जाएगा। आज से तू राज और मैं विकी हो जाएंगे, ठीक है।
राइट। अब इसको अगर यहाँ पे इंटीग्रेट करना है तो इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं। Minus one by two constant है, इसको बाहर निकाला, ये हो गया dx upon x minus one plus nine by two constant है, इसको बाहर किया, हो गया dx upon x minus three, integrate कर देंगे दोनों तरफ, so minus half log x minus one plus nine by two log x minus three. ये आ गई किसकी वैल्यू, आई टू की वैल्यू। आई टू के साथ साथ हमारे पास क्या था, I one भी था, I one का इंटीग्रेशन था, x आया था। सो जो फाइनल आंसर आ जाएगा हमारे पास उसमें बस आपको प्लस एक्स प्लस सी भी लिख देना है। सो ये आ जाएगा हमारा पूरा का पूरा फाइनल आंसर। इस तरीके से आपने गेन कर लिए पूरे के पूरे छह नंबर। तो आपको बस यही करना है। सबसे पहले स्टैंडर्ड फॉर्म पहचाननी है, कैसे पहचानेंगे वो आपको मैंने बता दिया। फिर स्टैंडर्ड फॉर्म के हिसाब से, फॉर्मेट के हिसाब से आपको फॉर्मूला पुट करना है, जो भी स्टैंडर्ड फॉर्मेट है वो पुट करना है। फिर वहां से जितने भी कांस्टेंट्स हैं, जैसे यहाँ पे ए और बी है, उन कांस्टेंट्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और फिर उसको सिंपल सिंपल हौले हौले इंटीग्रेट कर देना है। That's it, right. चलिए let's move to the next question now. अब इस नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है भाई? सो इस नेक्स्ट क्वेश्चन में कुछ दिया है three x minus two upon x plus one का whole square x plus three d x. यहाँ पे देखो क्या है, यहाँ पे जो न्यूमरेटर वाला पार्ट है ये एक लीनियर फंक्शन है। लीनियर फंक्शन समझते हो ना, जिसकी मैक्सिमम पावर वन होती है, राइट। और नीचे वाला जो फंक्शन है, नीचे वाले जो हमारे टर्म्स हैं, जो हमारे फैक्टर्स हैं, उसमें ये वाला फैक्टर तो लीनियर है, लेकिन ये वाला जो फैक्टर है ये x plus one का होल स्क्वायर है। स्क्वायर वाले टर्म का आप स्टैंडर्ड फॉर्मेट देखिए। देखो जो स्टैंडर्ड फॉर्मेट है ना वो तो आपको याद करना पड़ेगा कि स्टैंडर्ड फॉर्मेट्स क्या क्या हैं, बस उन्हीं स्टैंडर्ड फॉर्मेट से कंपेयर करके आपको आपकी वैल्यू मिल जाएगी। तो स्टैंडर्ड फॉर्मेट इस तरीके के क्वेश्चंस का क्या है, इसको लिखेंगे a upon x plus one plus b upon x plus one का whole square plus c upon x plus three. तो ये है हमारा स्टैंडर्ड फॉर्मेट जब नीचे कोई फैक्टर का स्क्वायर हो रखा हो तो, ठीक है। तो हमने ये वाला पार्ट कर दिया। अच्छा, अभी अपने को क्या करना है, अभी अपने को एबीसी की वैल्यू निकालनी है, that's it. फिर इंटीग्रेट कर देना। अब एबीसी की वैल्यू कैसे निकालेंगे भाई? सो एबीसी की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जो न्यूमरेटर वाला पार्ट है that is three x minus two, इसको इक्वेट करेंगे with the numerator part of the RHS. जब हम यहां पे एक बार एलसीएम लेंगे और उसके बाद जो न्यूमरेटर पार्ट बचेगा उससे इक्वेट कर देंगे। अब भाई यहाँ पे अगर एलसीएम लिया जाए तो यहाँ पे एलसीएम क्या आएगा, ये मैं आपको रफ वर्क में करके दिखा रहा हूं ताकि आपको पता चल जाए। सो एलसीएम यहाँ से आ जाएगा basically x plus one, x plus one and x plus three. भाई x plus one का होल स्क्वायर और x plus one में बड़ा नंबर क्या है, x plus one का होल स्क्वायर। तो जो भी बड़ा नंबर होगा उसको आप नीचे लिखोगे, रिपीट नहीं करोगे। x plus one एक बार आया, x plus one का होल स्क्वायर एक बार आया, तो आप ये नहीं करोगे x plus one और x plus one का होल स्क्वायर। आप जो बड़ा नंबर होगा, बड़ा क्या है, x plus one का होल स्क्वायर। यहाँ पे x plus one कितनी बार आ रहा है, दो बार आ रहा है, तो आपने इसको लिख लिया और ये x plus three जो एक बार आ रहा था इसको एज it is यहां से लिख दिया, ठीक है। अब एलसीएम कैसे लेंगे भाई यहाँ पे, तो इस पूरे टर्म को अगर x plus one से डिवाइड करें तो बचेगा क्या, x plus one and x plus three. उसको मल्टीप्लाई कर देंगे a से, तो a से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा x plus one into x plus three plus, अब b के साथ क्या करेंगे, अब देखो x प्लस वन का स्क्वायर का मतलब है x plus one into x plus one, ये ऑलरेडी आ रहा है, तो इस पूरे टर्म को x plus one upon x plus one से डिवाइड करेंगे, बचेगा क्या x plus three, so b times x plus three plus c into, अब देखो x प्लस थ्री ऑलरेडी आ रहा है, तो इस पूरी इक्वेशन को, इस पूरे टर्म को x प्लस थ्री से अगर डिवाइड करेंगे तो बचेगा क्या x प्लस वन का whole square, so x plus one का होल स्क्वायर बचेगा। ये आया हमारा आरएचएस। अब इस आरएचएस में जो न्यूमरेटर वाला पार्ट है उसको न्यूमरेटर वाले पार्ट से कंपेयर करेंगे। So this can be written as a times x plus one times x plus three plus b times x plus three plus c times x plus one का होल स्क्वायर। तो ये आ गया हमारा पूरा का पूरा फॉर्मेट। सही है, बढ़िया है, समझ में आया। अब आगे देखो, अब क्या करेंगे, again we have to find the value of a, b and c. Now how to find the value of a, b and c. अब a, b, c की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे, फिर से वही वाली चीज करेंगे, x की कुछ ऐसी वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे जिसको सब्सटीट्यूट करने पे a, b, c में से दो चीजें कैंसिल हो जाए, एक चीज बचे। तो सबसे पहले देखो, अगर हम x की वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं एज माइनस वन, तो अगर x की वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं as minus one, put x is equals to minus one, x की वैल्यू अगर माइनस वन सब्सटीट्यूट करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस वन प्लस वन ये जीरो हो जाएगा, यहाँ पे भी minus one plus one zero हो जाएगा। हमको वैल्यू किसकी मिल जाएगी, हमको वैल्यू मिल जाएगी b की। तो b की वैल्यू निकालने के लिए हमने x is equals to minus one पूरी इक्वेशन में सब्सटीट्यूट किया, तो जब माइनस वन यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे तो ये हो जाएगा three minus three minus two that is equals to minus five, a वाला टर्म पूरा जीरो हो जाएगा, c वाला टर्म पूरा जीरो हो जाएगा, x की जगह माइनस वन रखा, थ्री माइनस वन is to, तो ये हो गया टू बी, सो बी की वैल्यू आ जाएगी minus of five by two, so b की वैल्यू आ गई minus of five by two. ठीक है, अब c और a की वैल्यू निकालनी है, तो अब c और a की वैल्यू कैसे निकाली जाए, तो a की वैल्यू या c की वैल्यू निकालने के लिए अब देखो दूसरा फैक्टर क्या है हमारा x प्लस थ्री, तो अभी क्या करो x की वैल्यू माइनस थ्री पुट कर दो, so put x is equals to minus three, पूरी इक्वेशन में x की जगह माइनस थ्री अगर पुट कर दे तो ये हो जाएगा minus three into minus three minus nine, minus nine minus two that is equals to minus eleven, L H S हो गया माइनस इलेवन। अब माइनस थ्री यहाँ पुट किया ये शून्य हो गया, यहाँ पुट किया ये भी शून्य हो गया, जीरो हो गया, खत्म हो गया। यहाँ माइनस थ्री अगर पुट करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस थ्री प्लस वन का whole square, minus three plus one is minus two, minus two का स्क्वायर हो गया four, so we can write it as four c. So c की वैल्यू क्या आ जाएगी minus eleven upon four, so c की वैल्यू आ गई minus eleven upon four, b की वैल्यू आ गई माइनस फाइव अपॉन टू। अब a की वैल्यू कैसे निकाले सर, बहुत सारे बच्चों के दिमाग में आता है सर a की वैल्यू कैसे निकाले, अब तो फंस गए। नहीं बेटा फंसे नहीं हो, अब आराम से हो जाएगा क्योंकि हमको दो चीज की वैल्यू पता चल गई है, तीसरी वैल्यू आराम से निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, तो इसके लिए क्या करो, x की कोई भी वैल्यू रख दो, X की कोई भी वैल्यू रख दो अलॉन्ग विद द वैल्यूज जो हमको ऑलरेडी पता चल गई है, मतलब बी और सी की जो वैल्यू पता चल गई है वो इस इक्वेशन में रख दो, और एक्स की कोई भी वैल्यू रख दो तुमको सी की वैल्यू पता चल जाएगी, क्योंकि पूरी इक्वेशन सी के टर्म्स में कन्वर्ट हो जाएगी। अब बेस्ट तरीका ये होता है कि x की सबसे छोटी वैल्यू रखो, एक ऐसी वैल्यू रखो जिसमें कैलकुलेशन कम हो जाए। तो बेस्ट क्या है, x की वैल्यू जीरो सब्सटीट्यूट कर दो भाई यहाँ पे। अब पूरी इक्वेशन में अगर x की जगह जीरो सब्सटीट्यूट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एलएचएस में minus two is equals to, अब देखो यहाँ पे जीरो सब्सटीट्यूट करेंगे तो ये हो जाएगा one plus one into three, one into three कितना होता है three, so three into A, A की वैल्यू कितनी है नहीं पता, ए की वैल्यू एज इट इज रख दी, ठीक है, प्लस बी की वैल्यू पता है हमको, हाँ बी की वैल्यू है माइनस का फाइव बाई टू, सो बी की जगह हमने पुट किया माइनस का फाइव बाई टू, ओके, बी की जगह पुट किया माइनस का फाइव बाई टू एंड x की जगह क्या सब्सटीट्यूट किया था, x की जगह सब्सटीट्यूट किया था जीरो, तो ये हो गया into three plus C, C की वैल्यू क्या है, c की वैल्यू है माइनस इलेवन बाई फोर, तो c की जगह रखा minus eleven by four, x की जगह रखा जीरो और वन का स्क्वायर वन ही होता है, तो ये आ गया माइनस इलेवन बाई फोर। अब इसको सॉल्व कर ले जाओ, तो ये हो गया minus two is equals to three A minus fifteen by two minus eleven by four. इस थ्री ए को इधर ले आए, इस टू को उधर ले गए, तो ये हो गया माइनस का three A is equals to two minus fifteen by two minus eleven by four. अब इनका एलसीएम लेंगे तो एलसीएम क्या आ जाएगा फोर, सो ये हो जाएगा एट, ये हो जाएगा थर्टी और ये हो जाएगा माइनस का eleven. So minus three A आ गया इसके बराबर। अब इसको सॉल्व कर लो, minus thirty minus eleven minus forty one, forty one में से आठ माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा थर्टी थ्री, है ना, सो थर्टी थ्री आ जाएगा और वो भी नेगेटिव का, राइट। सो नेगेटिव का थर्टी थ्री, सो इसको हम लोग लिख सकते हैं minus three A is equals to negative का thirty three A, sorry negative का थर्टी थ्री अपॉन फोर। अब क्या होगा, इस माइनस थ्री ए को उधर ले जाओ, सो ए की वैल्यू आ जाएगी minus thirty three upon four into minus three, minus three से माइनस कैंसिल हो जाएगा, इलेवन बाई फोर आ गया। So the value of A is eleven by four. तो यहाँ से ए की वैल्यू क्या आ गई, ग्यारह बटे चार, इलेवन बाई फोर, ठीक है। सो अभी जो हमने ए बी सी की वैल्यू निकाली ना, वो यहाँ पे एक बार रख देते हैं ताकि हमको जगह मिल जाए सॉल्व करने के लिए फर्दर, ठीक है। अच्छा भाई, तो ए बी सी की वैल्यू क्या आ गई, ए बी सी की वैल्यू आ गई हमारे पास, चेंज कर लेते हैं कलर, राइट। सो ए की वैल्यू आ गई इलेवन बाई फोर, बी की वैल्यू आ गई minus five by two, C की वैल्यू आ गई माइनस इलेवन बाई फोर। तो ये एबीसी की हमको तीनों वैल्यूज पता चल गई, ये आपको करके दिखाना है, तभी छह नंबर का क्वेश्चन है इसीलिए लेंदी है, राइट। ये हमने करके दिखाया। अच्छा, अब इसके बाद क्या करेंगे, अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अब स्टैंडर्ड फॉर्मेट में ये जो वैल्यूज हमने निकाली एबीसी की, इसको वापस सब्सटीट्यूट करके इंटीग्रेट करना है, दैट्स इट। तो अब इसको सब्सटीट्यूट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो गया integration of eleven by four upon x plus one Minus five by two constant है, इसको बाहर कर दिया, ये हो गया integration of d x upon x plus one का whole square minus eleven by four integration of d x upon x plus three. So similarly यहाँ पे इलेवन बाई फोर जो हमारा कांस्टेंट है, जब सबको बाहर कर दिया तो इसको भी बाहर ही कर दो, इसको क्यों अंदर छोड़ा है, तो ये भी हो जाएगा इलेवन बाई फोर के फॉर्मेट में। अब क्या करना है, बस सबको पकड़ के इंटीग्रेट कर दो भाई। सो यहाँ पे हो जाएगा इलेवन बाई फोर, इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा log of x plus one minus five by two, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी। अब देखो इसको इंटीग्रेट कैसे करेंगे, अब इसको इंटीग्रेट करने के लिए आप क्या कर सकते हो, सब्सटीट्यूशन का यूज कर सकते हो। सब्सटीट्यूशन का यूज करके दिखाता हूं आपको। तो यहाँ पे अगर अपन सब्सटीट्यूशन करेंगे तो कैसे कर सकते हैं, देखो x प्लस वन को अगर हम लोग t ले लें तो यहाँ से dx किसके बराबर आ जाएगा, dt के बराबर आ जाएगा। सो इसको हम लोग लिख सकते हैं integration of dt upon t square. अब dt upon t square का इंटीग्रेशन हो जाएगा t की power minus two d t, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो आ जाएगा t की power minus one upon minus one, right. और t किसके बराबर है, x प्लस वन के बराबर है। सो इसको अगर वापस यहाँ पे इंटीग्रेट करके वैल्यू रखे डायरेक्टली तो यहाँ से क्या आ जाएगा, यहाँ से आ जाएगा minus one upon x plus one minus eleven by four log of x plus three. ये आ गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसको सिंप्लीफाई कर लो। So eleven by four log of x plus one minus minus हो जाएगा plus, so plus five by two times x plus one minus eleven by four log of x plus three plus c. By plus c लगाना बिल्कुल ना भूलना, प्लस सी जरूर लगाना है, लास्ट में लगाना ही लगाना है, ठीक है। तो प्लस सी लगाना है और ये आ गया हमारा फाइनल आंसर। तो बहुत सिंपल है, बहुत इजी है, बस आपको स्टैंडर्ड फॉर्मेट पता होना चाहिए, एबीसी की वैल्यू कैसे निकालनी है ये पता होना चाहिए, दैट्स इट. अगर आपको स्टैंडर्ड फॉर्मेट पता है तो बस एबीसी की वैल्यू अपने आप ही निकल जाएगी, सिंपल सिंपल सब्सटीट्यूशन करके, right. Now let's move to the next question. Next question में कह रहा है x upon x square plus one upon x plus one. अब ये क्वेश्चन खुद में ही बहुत जानदार क्वेश्चन है। क्यों जानदार क्वेश्चन है ये समझते हैं भाई। ये जानदार क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि यहाँ पे एक फैक्टर तो लीनियर है, पर एक फैक्टर, फैक्टर ऐसा है जो क्वाड्रेटिक है, जिसकी मैक्सिमम पावर टू है। कभी भी ऐसा हो जब एक फैक्टर नीचे लीनियर हो, दूसरा फैक्टर वहां पे क्वाड्रेटिक हो, तो करना क्या है उस केस में आपको करना यह है कि जो क्वाड्रेटिक वाला फैक्टर होगा उसके ऊपर वाले जो आप कांस्टेंट्स लिखेंगे वो एक लीनियर कांस्टेंट, लीनियर इक्वेशन बनाओगे कांस्टेंट की। सो इसको हम लोग लिखेंगे as a x plus b, ये हमने लीनियर इक्वेशन बनाई ऊपर न्यूमरेटर में, अपॉन क्वाड्रेटिक वाला टर्म। अब देखो अगर ये क्वाड्रेटिक वाला टर्म यहां पे फैक्टराइज हो रहा होता तो हम लोग इसको फैक्टराइज कर देते, पर ये फैक्टराइज ही नहीं हो रहा कमबख्त। तो क्योंकि ये फैक्टराइज नहीं हो रहा तो इसको यहीं पे छोड़ देंगे और इसके ऊपर एक लीनियर फंक्शन लिख लेंगे ए एक्स प्लस बी के फॉर्मेट में, ठीक है। प्लस यहां पे क्या बचा, यहां पे बचा c upon X plus one. So हमने क्या किया, जो क्वाड्रेटिक वाला टर्म फैक्टराइज नहीं हो रहा उसके ऊपर ए एक्स प्लस बी लिखने का, उसके ऊपर एक लीनियर फंक्शन बनाने का। नाउ हमको क्या करना है, बस ए और बी और सी तीन की वैल्यूज निकालनी है, उसके बाद इंटीग्रेट कर देना है, खल्लास खत्म, राइट। अब ए बी सी की वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो भाई यहाँ पे अगर हम लोग न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से कंपेयर करेंगे एलसीएम लेने के बाद, तो क्या आ जाएगा, सो ये आ जाएगा a x plus b times, cross multiply करना है, x plus one plus c times x square plus one. तो जो न्यूमरेटर वाला पार्ट है उसको सिर्फ न्यूमरेटर वाले पार्ट से इक्वेट कर दिया। Now let's find out the value of a b and c. So a b and c की वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले क्या करो, सबसे पहले x की वैल्यू माइनस वन पुट कर देते हैं। x की वैल्यू माइनस वन पुट करने से क्या होगा, ये वाला फैक्टर जीरो हो जाएगा, ये पूरा जीरो हो जाएगा, c की वैल्यू मिल जाएगी डायरेक्ट। सो x की वैल्यू अगर माइनस वन पुट करेंगे तो ये हो गया minus one is equals to, ये पूरी वैल्यू हो गई जीरो, x की value minus one, minus one का स्क्वायर हो गया वन, वन प्लस वन कितना हो गया टू, सो ये हो जाएगा माइनस का वन बाई टू। सो सी की वैल्यू आ गई as minus one by two, c की वैल्यू आ गई। अब सिमिलरली हम लोग क्या कर सकते हैं, ए और बी की वैल्यू निकाल सकते हैं। अब देखो बी की वैल्यू निकालने के लिए क्या कर सकते हैं, put x is equals to zero. देखो x is equals to zero रखने पे क्या हो जाएगा, ये वाला टर्म जीरो हो जाएगा, ए वाला टर्म, b की वैल्यू आ जाएगी और c की वैल्यू हमको ऑलरेडी पता चल चुकी है तो c की वैल्यू रख देंगे, b की वैल्यू पता चल जाएगी, ठीक है। तो कैसे करना है भाई, यहाँ पे x की जगह जीरो रखा तो एलएचएस हो गया जीरो, ए एक्स ये हो गया जीरो, बचा क्या, बचा b times zero plus one, so zero plus one करेंगे तो वन ही आएगा। C की वैल्यू क्या हो गई, c की वैल्यू हो गई माइनस का one by two into x की जगह क्या पुट किया जीरो, तो जीरो का square zero plus one, one ही आ जाएगा। So minus one by two into one लिखोगे तो यही आ जाएगा, ठीक है। सो बी की वैल्यू यहां से क्या आ जाएगी, बी की वैल्यू आ जाएगी पॉजिटिव का वन बाई टू, इस वन बाई टू को एलएचएस में ले जाएंगे, पॉजिटिव का हो जाएगा। सो बी की वैल्यू आ गई प्लस वन बाई टू, ठीक है। अभी क्या करना है भाई, बी की वैल्यू निकल गई, सी की वैल्यू निकल गई, सारी बी सी खत्म हो गई। अभी अपने को ए की वैल्यू निकालनी है। सो ए की वैल्यू निकालने के लिए क्या कर सकते हैं, अगेन देखिए भाई, ए की वैल्यू निकालने के लिए एक्स की कोई भी वैल्यू रख दो, छोटी मोटी सी वैल्यू रख दो ताकि कैलकुलेशन इजी हो जाए। अब देखो x की वैल्यू माइनस वन भी रख चुके हैं, जीरो भी रख चुके हैं। अब क्या करते हैं, x की वैल्यू वन रख के देख लेते हैं, आंसर आ जाएगा, हमको a की वैल्यू पता चल जाएगी। तो x की वैल्यू वन अगर सब्सटीट्यूट करें इस पूरी इक्वेशन में तो ये हो जाएगा वन इज इक्वल्स टू, ये हो गया a जिसकी वैल्यू हमको नहीं पता है प्लस b, b की वैल्यू क्या है वन बाई टू, ठीक है, multiplied by x plus one, x की जगह रखा क्या, x की जगह रखा वन, सो वन प्लस वन हो गया टू, प्लस x की जगह क्या रखा है, x की जगह रखा वन, वन प्लस वन कितना हो जाएगा टू, और c की वैल्यू क्या है, c की वैल्यू है माइनस का वन बाई टू, और यहां पे x की वैल्यू वन रखी, सो वन प्लस वन हो गया टू, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा one is equals to two a Plus one minus one, two से टू कैंसिल हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, plus one minus one cancel हो गया। सो ए की वैल्यू भी क्या आ जाएगी यहाँ से वन बाय टू। सो ए की value one by two, B की value one by two and C की वैल्यू माइनस का वन बाई टू। बस ए बी सी की वैल्यू निकालनी है, खत्म, क्वेश्चन खल्लास। बहुत इजी क्वेश्चन है, छह नंबर लाने के लिए बहुत ही आसानी से आपके इंटीग्रेशन में छह नंबर आएंगे अगर ऐसा वाला क्वेश्चन आया, और ऐसे क्वेश्चन आने की संभावना है 95% से लेके 99.9%, मतलब बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो ऐसे क्वेश्चन तो लगा डालना बिल्कुल, एक एक क्वेश्चन जो लगा रहा हूँ ना बैट के साथ साथ लगाना तो मज़ा आएगा, तो आपको समझ में आएगा, खल्लास कर दोगे पेपर में, राइट। तो इसको हम लोग अगर इंटीग्रेट करें तो इसको कैसे लिख सकते हैं, तो देखिए फाइनल आंसर कैसे लिखेंगे। सो इसको लिख सकते हैं इंटीग्रेशन ऑफ ए, ए की वैल्यू क्या है one by two x, B की वैल्यू है plus one by two upon x square plus one, C की वैल्यू क्या है माइनस का, माइनस का वन बाई टू, सो माइनस को बाहर किया one by two x plus one, ये भी डी एक्स हो गया, ये भी डी एक्स हो गया। तो जो दोनों फैक्टर्स हैं अलग अलग, इनको अलग अलग फ्रैक्शंस को इंटीग्रेट करना है। अब इसको इंटीग्रेट करने के लिए क्या करना होगा, देखिए, सो इसको इंटीग्रेट करने के लिए इसको वन बाई टू कॉमन ले लें अगर यहाँ से, तो ये बचेगा x plus one d x total upon x square plus one, ठीक है, माइनस वन बाई टू बाहर ले लें तो यहाँ क्या बचेगा d x upon x plus one, right. अभी क्या करना है, अभी यहाँ पे इसको क्या करो, इसको अलग अलग ब्रेक कर लो, न्यूमरेटर के हिसाब से इसको ब्रेक करके लिख दें। तो अगर इसको ब्रेक करके लिखे वन बाई टू बाहर, इसको बाहर रहने देते हैं, इसको ब्रेक करके लिखें तो ये हो जाएगा integration of x upon x square plus one d x plus one d x upon x square plus one bracket बंद। इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो आ जाएगा minus one by two log of x plus one. तो ये जो राइट साइड वाला था इसका हमने इंटीग्रेशन कर लिया और इसमें आखिरी में प्लस सी भी लगा दो ताकि कोई भसड़ ना रह जाए, कोई दिक्कत ना रह जाए, पूरा हो जाए, ठीक है। अच्छा भाई, अब इसका इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, तो इसका इंटीग्रेशन मैं यहाँ पे कहीं पे थोड़ी सी जगह पे करके दिखा रहा हूँ। सो सब्सटीट्यूशन कर लेंगे basically. So x square plus one को अगर टी ले लें तो two x d x is equals to d t आ जाएगा। सो एक्स डी एक्स आ जाएगा d t upon two. So x d x की जगह क्या लिख सकते हैं, इस एक्स डी एक्स की जगह लिख सकते हैं डी टी अपॉन टू। तो इसकी जगह ये वन बाई टू जो बाहर था इसको बाहर रहने दिया, एक्स डी एक्स की जगह हो गया d t upon two, two को बाहर किया one by two upon x square plus one को क्या ले लिया था, एक्स स्क्वायर प्लस वन को टी ले लिया था, तो इसको टी के बराबर सब्सटीट्यूट किया। प्लस इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ये tan इनवर्स एक्स का डायरेक्ट फॉर्मेट बन रहा है, डायरेक्ट फॉर्मूला बन रहा है। सो ये हो गया tan इनवर्स एक्स और ये वाला जो टर्म था ये एज इट इज यहाँ पे चलता रहेगा, राइट। अब इसको मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा one by four, one upon t का इंटीग्रेशन होता है लॉग टी, टी किसके बराबर था, टी बराबर था x square plus one, so log of x square plus one plus इस वन बाई टू को इससे मल्टीप्लाई करोगे half tan inverse x Plus, sorry minus था, so minus one by two log x plus one plus c, ये आ गया हमारा फाइनल आंसर। सो MIB ने कर दिया इस क्वेश्चन को खल्लास, खत्म कर दिया। यहां पे हमारा फाइनल आंसर आ चुका है, राइट। चलिए let's move to the next question. अब ये क्वेश्चन देखिए, अब इस क्वेश्चन में भी आपको देखते ही समझ में आ जाना चाहिए, जैसा पहला क्वेश्चन कराया था वैसे ही सेम टू सेम है ये वाला क्वेश्चन। क्या है इस क्वेश्चन में? न्यूमरेटर में जितनी पावर है डिनोमिनेटर में भी उतनी ही पावर है। जब दोनों की पावर बराबर होगी तो दोनों को लड़वा दो, दोनों को डिवाइड कर दो। सो एक्स क्यूब माइनस वन को अगर हम लोग डिवाइड करें by x cube plus x, तो ये हो जाएगा वन से, सो ये हो जाएगा एक्स क्यूब प्लस एक्स, ये हो गया माइनस, ये भी हो गया माइनस, तो माइनस एक्स माइनस वन, ये बचेगा हमारा रिमाइंडर। तो q plus r by d के फॉर्म में लिख सकते हैं, q हो गया वन माइनस, अगर हमने यहां से कॉमन ले लिया तो बचेगा x plus one upon x cube plus x d x. तो हमने इस पूरे फंक्शन को डिवाइड किया और डिवाइड करके लिख दिया q plus r by d के फॉर्म में, quotient plus remainder upon divisor वाले फॉर्म में। क्वेश्चन आ गया वन, रिमाइंडर आ गया माइनस कॉमन लेने के बाद x प्लस वन और डिवाइजर तो था ही x क्यूब प्लस x। अब देखिए क्या करेंगे, फिर से इस वाले पार्ट को I one ले लीजिए, तो I one का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, I one की वैल्यू हो जाएगी x प्लस सी। भाई वन का इंटीग्रेशन क्या होता है, x होता है, तो x प्लस सी, ये तो सिंपल था, ये तो हो ही जाएगा। तो देखो ये एक एक नंबर जो एक एक स्टेप है ना, ये एक एक नंबर कैरी कर रहा है, तो छोटे छोटे स्टेप्स आप करते चलेंगे तो अगर लास्ट में जाके मान लो कहीं कैलकुलेशन की गलती कर भी दी तो भी पूरा जीरो नहीं मिलेगा, कहीं कहीं पे स्टेप मार्किंग में आपके मार्क्स आ जाएंगे। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है स्टेप्स को दिमाग में रखना और स्टेप्स सारे शो करना, राइट। चलिए अब इसको अगर हम लोग यहां से डिनोट करें, इसको अगर हम लोग यहां पे सॉल्व करें तो इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। इसको I to ले लिया, ठीक है, I to solve करते हैं, तो यहां पे मैं आपको I to solve करके दिखाता हूं। देखिए भाई, सो I to क्या आ जाएगा यहां से, I to आ जाएगा हमारा इंटीग्रेशन, माइनस को बाहर रखो, integration of x plus one upon x cube plus x d x. इसको लिख सकते हैं माइनस को बाहर रख के x प्लस वन। अब देखो यहाँ पे x कॉमन आ रहा है, x कॉमन निकाल लेंगे तो ये आ जाएगा x square plus one d x. समझो भाई फिर से क्या हो गया, फिर से हमने नीचे फैक्टराइज कर ले गए, लेकिन फैक्टराइज करने पे एक फैक्टर ऐसा बच रहा है जो क्वाड्रेटिक के फॉर्म में है और उसको फर्दर फैक्टराइज नहीं किया जा सकता। फिर से क्या करना है, वही जो भी मैंने आपको बताया था पिछले वाले क्वेश्चन में। सो इसको हम लोग लिख सकते हैं as x plus one upon x into x square plus one, इसको लिखेंगे a x plus b upon X square plus one plus c upon x. तो ये आ जाएगा हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर करने पे, ठीक है। अब फिर से क्या करेंगे यहाँ पे भाई, वही वाला जैसे पिछला क्वेश्चन किया था, ए बी और सी की वैल्यू निकालेंगे, उन वैल्यूज को यहाँ सब्सटीट्यूट करेंगे और सब्सटीट्यूट करके इसको इंटीग्रेट कर देंगे, जस्ट लाइक जो इसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किया। प्रीवियस क्वेश्चन में भी देखो यही बन रहा था, x square plus one a x plus b हो गया था, यहाँ पे बस सी एक्स प्लस वन बन रहा था, अब की बार सी अपॉन एक्स बन रहा है। That's it. थोड़ा सा डिफरेंस है, इसको पूरा सॉल्व कीजिएगा और इसका फाइनल आंसर बताइएगा। अगर आपने आंसर सही बताया तो अगले वीडियो में आपका नाम शाउट आउट जरूर होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट पार्ट पे आ जाते हैं, इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब यहां पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक्स क्यूब अपॉन एक्स की power four plus three x square plus two by quadratic है नीचे, मैक्सिमम पावर चार दे दी भैया, बाबू भैया क्या किया जाए? तो बाबू भैया इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, एक चीज कर सकते हैं, देखो जुगाड़ लगाना पड़ेगा। जुगाड़ क्या लगाना पड़ेगा, क्या हम लोग इसको ऐसे कन्वर्ट कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं x square into x d x total upon x to the power four plus three x square plus two लिख सकते हैं भाई ऐसे। एक्स क्यूब को हमने ब्रेक किया as x square into x कर सकते हैं भाई। अब यहां पे क्या कर सकते हैं, अगर यहां पे हम लोग सब्सटीट्यूट कर ले एक्स की पावर फोर को, नहीं एक्स की पावर फोर नहीं, एक्स स्क्वायर को टी के बराबर, अगर एक्स स्क्वायर को टी के बराबर सब्सटीट्यूट करते हैं तो यहां से आ जाएगा एक्स डी एक्स बराबर d t upon two. So two x d x आएगा तो टू नीचे भेज देंगे, सो एक्स डी एक्स इसके बराबर आ गया d t by two. So इस एक्स डी एक्स की जगह हम लोग लिख सकते हैं डी टी बाई टू, जो टू था उसको वन बाई टू बाहर कर दिया, ठीक है, टू को बाहर कर दिया। एक्स स्क्वायर की जगह क्या लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर किसके बराबर है, टी के बराबर। सो एक्स की पावर फोर किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा टी स्क्वायर के बराबर plus three t square plus two d t, ये आ गया। अब देखो भाई बन गया ये पार्शियल फ्रैक्शन के फॉर्म में, नहीं नहीं सर अभी कहां बना है भाई, अभी नहीं बना है, कोई बात नहीं बन जाएगा। करना क्या है, नीचे क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ रही है, नीचे क्वाड्रेटिक इक्वेशन को फैक्टराइज करके देख लो, फैक्टराइज कर सकते हो तो ये कन्वर्ट हो जाएगा फैक्टर्स में, फिर उसके बाद एबीसी की वैल्यू निकाल लेना, आंसर आ जाएगा। चलिए भाई करते हैं, प्रोडक्ट चाहिए टू, सम चाहिए थ्री, सो सम चाहिए three plus two plus one, plus two plus one करेंगे तो थ्री आ जाएगा। अच्छा यहाँ पे एक्स स्क्वायर था, ये टी के बराबर आएगा, यहाँ पे टी स्क्वायर लिख दिया, ये गलत है, ये टी के बराबर आएगा, my bad. T square plus three t plus two होगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर किसके बराबर था, टी के बराबर था, तो एक्स स्क्वायर की जगह टी रख दिया, ठीक है। थ्री टी को ब्रेक कर सकते हैं as two t plus one t, तो यहां पे बेसिकली ये बन जाएगा कुछ इस तरीके से, half of t d t total upon t plus two into t plus one.
So t plus two into t plus one के फॉर्म में हमने इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को फैक्टराइज कर दिया है। अब फैक्टराइज करना भी ना है तो भाई बता देना, नीचे कमेंट में डाल देना, इसका भी वीडियो बन जाएगा, टेंशन लेने की बात नहीं है, भाई है तुम्हारा, ठीक। अब देखो ये हो गया कन्वर्ट स्टैंडर्ड फॉर्मेट में। So t d t upon t plus two into t plus one, इसको स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लिख सकते हैं a upon t plus two plus b upon t plus one, लिख सकते हैं इसको स्टैंडर्ड फॉर्मेट में। कंपेयर करा दे न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से, तो ये हो गया t is equals to a times t plus one plus b times t plus two. अब यहां पे a और b की वैल्यू निकालनी है, सो a और b की वैल्यू निकालने के लिए एक बार t को पुट करते हैं एज माइनस वन और दूसरी बार t को पुट करते हैं एज माइनस टू। अब t को अगर माइनस वन के बराबर पुट करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस वन, और माइनस वन पुट करने पे ये हो जाएगा पूरा zero, minus one plus two ये आ जाएगा बी, सो बी की वैल्यू आ गई माइनस वन के बराबर। टी की वैल्यू माइनस टू सब्सटीट्यूट करते हैं, सो टी की वैल्यू अगर माइनस टू सब्सटीट्यूट करेंगे तो एल एच एस हो गया minus two, minus two plus one ये हो गया माइनस का ए और ये हो गया जीरो। सो ए की वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी, ए की वैल्यू आ गई टू के बराबर। भाई खत्म हो गया क्वेश्चन, आग लगा दी। देखो कैसे, सो इसको लिख सकते हैं as half of integration of, क्या लिख सकते थे इसको, इसको ऐसे लिख रहे थे ना a upon t plus two, तो ये हो गया ए, ए की वैल्यू कितनी है two, so two upon t plus two minus integration of minus one था, माइनस बाहर ले लिया, सो डी टी है ये, so one d t total upon t plus one. अब इसको इंटीग्रेट कर दो भाई, तो ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, यहां से आ जाएगा log of t plus two minus log of t plus one plus c, आखिरी में प्लस सी लगाना बहुत जरूरी है जैसे ही हमने इंटीग्रेट किया, ठीक है। अब भाई log m minus log n वाली आइडेंटिटी लगा लो। सो आइडेंटिटी क्या होती थी यहां लिख के बता देता हूं, log m minus log n is equals to log of m upon n. So ये आइडेंटिटी लॉगरिदम की है, लॉग की है, ये यहाँ पे यूज कर लेंगे। सो ये हो जाएगा लॉग ऑफ, अब देखो t, t की वैल्यू क्या थी, t थी एक्स स्क्वायर के बराबर, सो ये आ जाएगा x square plus two upon x square plus one plus c. ये आ गया हमारा फाइनल आंसर। और यहां पे हो गए हमारे छह नंबर जेब के अंदर, राइट, छह नंबर जेब के अंदर, राइट। तो इस तरीके से हम लोग इन क्वेश्चंस को यहाँ पे करेंगे, राइट। पांचवा क्वेश्चन कर लिया, और क्वेश्चन कराते हैं भाई आपको। सो देखिए dx upon x into x to the power five plus three, अब इसका इंटीग्रेशन करना है। इसका इंटीग्रेशन कैसे किया जाए भाई? अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है ना कि यहाँ पे जो नीचे फैक्टर बन रहा है उसमें x to the power five तक जा रहा है। हमने फोर तक के स्टैंडर्ड फॉर्मेट समझे हैं, पढ़े हैं। फाइव वाले केस में क्या किया जाए भाई? तो फाइव वाले केस में क्या कर सकते हैं, कुछ जुगाड़ लगाना पड़ेगा, फिर से कुछ जुगाड़ लगाना पड़ेगा। क्या जुगाड़ लगा सकते हैं भाई? सो जुगाड़ ये लगा सकते हैं कि हम, अच्छा नीचे जो ये x दिया है ना, इस x को x to the power five बनाते हैं। X to the power five कैसे बना सकते हैं? सो इसको x की पावर फोर से ऊपर मल्टीप्लाई किया एंड x की पावर फोर से नीचे मल्टीप्लाई किया, तो ये कुछ इस तरीके का फंक्शन बन जाएगा। X की पावर फोर से न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों में मल्टीप्लाई कर दिया। फर्क क्या पड़ा इससे सर? इससे फर्क पड़ा सर कि इसको हम लोग लिख सकते हैं as x to the power four d x upon x to the power five into x to the power five plus three. Sir क्या फर्क पड़ा? अभी भी x to the power five है और ये हमको परेशान कर रहा है। तो क्या कर सकते हैं भाई? अब देखो, अब बहुत आसानी से सब्सटीट्यूशन लगा सकते हैं। X to the power five को t ले लेंगे तो यहां से आ जाएगा five x to the power four d x is equals to d t. So x to the power four d x की जगह हम लोग लिख सकते हैं डी टी अपॉन फाइव। तो यहां पे अगर हम लोग सब्सटीट्यूट करें x to the power five को एज t, तो हम लोग यहां से आग लगा सकते हैं। तो इसको x to the power five को t के फॉर्म में सब्सटीट्यूट करेंगे तो ये आ जाएगा d t by five, constant है, फाइव को बाहर किया, x to the power five t के बराबर है, ये हो गया t plus three. आ गया, देखो चिंटू क्वेश्चन बन गया। अब तो दो कौड़ी का क्वेश्चन बन गया भाई, अब तो सॉल्व कर ही लोगे। तो इसको क्या लिख सकते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म में? इसको लिख सकते हैं a upon t plus b upon t plus three. फिर से क्या करना है, a और b की वैल्यू निकालनी है। A और b की वैल्यू निकाल के और इसको सॉल्व कर लेना, कर लोगे अब तो a और b की वैल्यू निकाल लोगे ना भाई, वैसे ही जैसे इतने सारे क्वेश्चन कराए सेम टू सेम। बस मुश्किल क्या था, दिक्कत क्या आ रही थी कि इस क्वेश्चन को देख के एक बार को आपकी जो हालत है वो कुछ खराब हो जाएगी। अगर आप बोर्ड में ऐसा क्वेश्चन देखोगे पहली बार दिमाग में आएगा अरे बाप रे क्या क्वेश्चन आ गया। लेकिन थोड़ा चिल माइंड करके आराम से लंबी सांस लेके लंबी सांस जब आप छोड़ेंगे तो आपको धीरे धीरे ये आने लगेगा बैक ऑफ the mind कि हाँ ऐसे कर सकते हैं भाई, कुछ जुगाड़ लगा के इसको कन्वर्ट किया जा सकता है पार्शियल फ्रैक्शन में और इस तरीके से कन्वर्ट करके इसमें आग लगा देंगे। अच्छा, एक चीज़ और बताना चाहूँगा आपको कि जब मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने इंटीग्रेशन का वो वाला पार्ट बताया था कि कौन कौन सी एक्सरसाइजेज आएंगी, कौन कौन सी एक्सरसाइजेज नहीं आएंगी, उसमें मैंने ये वाला पार्ट स्किप कर दिया था, गलती से मुझसे स्किप हो गया था। मैंने बोला था ये वाली एक्सरसाइज नहीं आएगी, पर ऐसा नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। जो गलती मैंने वहाँ पे करके बता दी थी उसको मैंने नीचे फर्स्ट कमेंट में पिन करके भी डाल दिया था। बहुत सारे बच्चों ने बाद में पूछा भी था तो मैंने क्लैरिफाई कर दिया था कि भाई ये एक्सरसाइज आ रही है और बहुत इंपॉर्टेंट है और करनी है, इसीलिए मैं इसका यहाँ पे स्पेसिफिक वीडियो बना के करा रहा हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना रह जाए। बाद में ये मत कहो सर ने कहा था उस समय कि नहीं आएगी और हमने नहीं किया, मैं बता रहा हूँ आएगी और कर लो, ठीक है। सो इसको यहाँ पे आगे सॉल्व कर सकते हैं, इसको सॉल्व करके आंसर बताना, अगले वीडियो में शाउट आउट पाना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
देखो भाई ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा गलत लिखा है, ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके का है, ये ब्रैकेट लगे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब इस तरीके का ये क्वेश्चन है, इसको हमको इंटीग्रेट करना है। तो इसको इंटीग्रेट कैसे करेंगे भाई? इसको इंटीग्रेट करने के लिए यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम लोग, देखो ये x जो है ये पूरे टर्म्स में मल्टीप्लाई हो रहा है, तो सबसे आसान तरीका क्या है, log x को t के बराबर ले लो, so one upon x d x किसके बराबर आ जाएगा, dt के बराबर। सो dx अपॉन x की जगह, dx अपॉन x की जगह क्या लिख सकते हैं, dt। सो ये हो जाएगा integration of dt upon six t square plus seven t plus two. क्या हो गया भाई, किस फॉर्मेट में कन्वर्ट हो गया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई नीचे। बस जैसे ही क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई नीचे, क्या करना है, फैक्टराइज करने की कोशिश करनी है। अगर फैक्टराइज हो जाता है तो आपको पार्शियल फ्रैक्शन से ही करना है, फैक्टराइजेशन नहीं हो पाता तो जो स्पेशल टाइप के इंटीग्रल्स थे जिसका स्पेशल फॉर्मूले दिए हुए हैं उस तरीके से सॉल्व कर लेंगे तब हो जाएगा, ठीक। तो इसमें टेंशन वाली कोई बात नहीं है, लोड कुछ नहीं लेना है इसमें, राइट। अच्छा, अब इसको अगर हम लोग यहाँ पे सॉल्व करें तो प्रोडक्ट आना चाहिए बारह और सम आना चाहिए सात। तो ऐसे दो नंबर्स फोर थ्री ज़ा twelve, three plus four, three plus four करेंगे अगर यहाँ पे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा d t upon six t square plus three t plus four t plus two. So seven t को ब्रेक किया है three t plus four t, ठीक है। सो ये हो गया हमारा डी टी अपॉन, यहाँ से क्या कॉमन आ रहा है, यहाँ से कॉमन आ रहा है थ्री टी। अगर थ्री टी कॉमन ले लेंगे तो ये बचेगा two t plus one plus two common ले लेंगे तो बचेगा two t plus one. So इसको हम लोग लिख सकते हैं as d t upon two t plus one into three t plus two. ये आ गया हमारा पूरा सॉल्व करके। तो इसको हमने लिख लिया as integration of d t upon three t plus two into two t plus one. अब ये किस स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, again a upon three t plus two plus b upon two t plus one, बस कन्वर्ट हो गया। फिर से क्या करना है, न्यूमरेटर वाले पार्ट को न्यूमरेटर वाले पार्ट से कंपेयर करना है और कंपेयर करके इसमें आग लगा देनी है और आग लगा के इसको सॉल्व कर देना है। ए और बी की वैल्यू यहाँ से सॉल्व कर लोगे आ जाएगा, ठीक। इसका भी आंसर बता देना भाई, ये इससे ही होगा, सेम टू सेम सॉल्व करना हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। ये क्वेश्चन देखो भाई, अब ये क्वेश्चन अगर आप एग्जाम में देखोगे पहली बार तो लगेगा, लगता है मुश्किल क्वेश्चन बना दिया। देखो ये सारे ही क्वेश्चन जबरदस्त क्वेश्चन है और इनके आने की संभावना बहुत ज्यादा है और आएंगे अगर तो छह ही नंबर के आएंगे, उससे कम में नहीं आएंगे। मतलब करेंगे तो ये मोटा ही करेंगे वरना पतला कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। अब समझिए इस क्वेश्चन को कैसे करना है। अब देखो ऊपर हमको दिख रहा है कॉस एक्स डी एक्स, मतलब अगर हम साइन एक्स को अगर यहाँ पे t ले ले तो cos x dx dt के बराबर में तो कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन साइन के टर्म्स में देखा जाए तो साइन यहाँ पे भी है, साइन यहाँ पे भी है, लेकिन ये कमबख्त कॉस स्क्वायर आ गया, ये जो है ये बीच में आके दिक्कत पैदा कर रहा है। इस कॉस स्क्वायर को क्या हम लोग साइन में कन्वर्ट कर सकते हैं? हाँ भाई कर सकते हैं, बहुत सारी आइडेंटिटीज पड़ी है, चलो करके देखते हैं। सो इसको हमने लिखा है as integration of three sine x minus two into cos x dx total upon five minus cos square x को क्या लिख सकते हैं, one minus sine square x लिख सकते हैं। सो कॉस स्क्वायर एक्स की जगह लिखा one minus sine square x minus four sine x. ऐसा क्यों किया? ऐसा इसलिए किया क्योंकि पूरा फंक्शन साइन के टर्म्स में था और यहाँ पे ये cos x dx substitution के लिए सब कुछ आसान बना दे रहा है, लेकिन ये कॉस स्क्वायर यहाँ पे शैतानी कर रहा था, तो इस शैतान कॉस स्क्वायर को हमने चेंज कर दिया as one minus sine square x के फॉर्म में, ठीक है। अच्छा भाई, अब इसको अगर लिखें तो कैसे लिख सकते हैं? इसको लिख सकते हैं integration of three sine x minus two cos x d x total upon, अब देखो इसको ब्रैकेट को अगर खोलोगे तो ये हो जाएगा sine square x five minus one कितना हो जाएगा फोर, तो ये हो जाएगा minus four sine x plus four, right. तो हमने ये ब्रैकेट खोल लिया तो यहां से आ गया minus minus plus sine square x, five minus one हो गया फोर और माइनस फोर साइन एक्स था, तो quadratic equation a x square plus b x plus c के फॉर्म में लिख लिया। अब यहाँ पे क्या करना है भाई, अब यहाँ पे सिंपल सा सब्सटीट्यूशन कर लो। अगर साइन एक्स को टी के बराबर रख देंगे so cos x d x किसके बराबर आ जाएगा, डी टी। सो ये कॉस एक्स डी एक्स की जगह क्या लिख सकते हैं, इस कॉस एक्स डी एक्स की जगह लिख सकते हैं डी टी। तो ये हो जाएगा integration of three t minus two d t total upon t square minus four t plus four. फिर से क्या होगा, देखो ऊपर लीनियर नीचे क्वाड्रेटिक। इस नीचे वाली क्वाड्रेटिक को क्या हम लोग सिंप्लीफाई कर सकते हैं, क्या हम लोग फैक्टराइज कर सकते हैं, ये हम लोग को यहाँ पे समझना है। भाई ये फॉर्मूला तो कुछ देखा देखा सा लग रहा है, टी माइनस टू का होल स्क्वायर का फॉर्मूला है भाई ये तो, टी माइनस टू का whole square, t square plus four minus four t. तो इसको लिख सकते हैं as integration of three t minus two d t total upon t minus two का होल स्क्वायर, राइट। अब t minus two का होल स्क्वायर है तो इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। ये हो गया three t minus two d t total upon t minus two का होल स्क्वायर। सो इसको लिखेंगे a upon t minus two plus b upon t minus two का होल स्क्वायर। तो जब भी नीचे फैक्टर में स्क्वायर आता है तो हम लोग एक बार उसको लीनियर के फॉर्म में लिखते हैं, एक बार स्क्वायर के फॉर्म में लिखते हैं। ये इसका स्टैंडर्ड फॉर्मेट है और इसी स्टैंडर्ड फॉर्मेट में इसको सॉल्व करना है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम लोग इक्वेट कर दें न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से तो यहाँ से क्या आ जाएगा, सो ये आ जाएगा a into t minus two plus b. So a into t minus two upon b के फॉर्मेट में ये आ जाएगा, राइट, क्योंकि टी माइनस टू का होल स्क्वायर नीचे आएगा एलसीएम में। अब यहाँ से क्या करना है, ए और बी की वैल्यू निकालनी है। ए और बी की वैल्यू निकालने के लिए क्या करो, एक बार ए को एक बार पुट T is equals to two, t की जगह टू रख दो तो t की जगह टू रखेंगे, थ्री टू ज़ा six, six minus two four is equals to two रखेंगे जीरो हो जाएगा। सो b की वैल्यू आ गई फोर के बराबर। अब b की वैल्यू फोर आ गई तो a की वैल्यू निकालने के लिए क्या करो, put t is equals to zero, t की वैल्यू जीरो सब्सटीट्यूट कर देते हैं। तो एल एच एस में क्या बनेगा, ये बनेगा minus two is equals to t की जगह जीरो कर देंगे तो ये आ जाएगा minus two a plus b, b की वैल्यू कितनी है, b की वैल्यू फोर के बराबर निकाल ली है, ठीक है। इस फोर को इधर ले आए तो ये क्या हो जाएगा, minus six upon minus two is equals to a. So a की वैल्यू आ जाएगी थ्री के बराबर। सो ए की वैल्यू कितनी आ गई भाई, इस फोर को इधर ले आए, माइनस फोर हो गया, minus two minus four minus six, minus six upon minus two करेंगे तो माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, थ्री आ गई, ए की वैल्यू आ गई थ्री। अभी इंटीग्रेट करना बहुत आसान हो गया, हाँ या ना? इसको यहाँ मिटा दे रहा हूँ, अगर आपको लिखना है तो पॉज करके इसको लिख सकते हैं, ठीक है। देखो कैसे करेंगे। सो इसको हम लोग लिख सकते हैं एज, हाँ तो इसको हम लोग लिख सकते हैं एज ए, ए की वैल्यू क्या है three upon t minus two d t plus b की वैल्यू क्या है four, four upon t minus two का whole square d t. Solve करेंगे तो ये आ जाएगा three log t minus two plus four sorry minus four upon t minus two. अब ये कैसे आया भाई, सो टी माइनस टू को किसी और फंक्शन u के बराबर ले लो, सो डी टी जो आ जाएगा वो डी यू के बराबर आ जाएगा। तो ये फंक्शन किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये फंक्शन कन्वर्ट हो जाएगा integration of four upon u का whole square, four upon u का होल स्क्वायर डी यू, ठीक है। फोर को बाहर कर दो तो ये हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ u की power minus two d u, integrate करेंगे तो ये आ जाएगा minus four upon u plus c. U की वैल्यू किसके बराबर, यू की वैल्यू t minus two के बराबर। सो यू की जगह हमने लिख दिया t minus two. अब फाइनल आंसर u और t के टर्म्स में नहीं आना चाहिए, फाइनल आंसर आना चाहिए x के टर्म्स में, क्योंकि क्वेश्चन था x के टर्म्स में, राइट। तो x के टर्म्स में अगर करेंगे तो हमने क्या किया था, sin x को t लिया था, सो ये आ जाएगा three log sin x minus two minus four upon sine x minus two plus c. ये आ गया हमारा फाइनल आंसर। तो है आसान, बस समझना है। लेकिन ये क्वेश्चन जब पहली बार देखोगे और ये नहीं पता होगा कि पार्शियल फ्रैक्शन लगाना है तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि पहले हमको दिमाग लगाना पड़ता है सब्स्टिट्यूशन करके, फिर दिमाग लगाना पड़ता है क्या कोई आइडेंटिटी तो नहीं लग रही है, फिर दिमाग लगाना पड़ता है कि पार्शियल फ्रैक्शन से कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। तो ये यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन है, right. Ninth question, last question देखते हैं। देखो ये वाला क्वेश्चन की सीरीज थोड़ी सी लंबी हो गई, लंबी इसलिए हो गई क्योंकि कल मैं कोई वीडियो डाल नहीं पाया था, और ये जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये रात बारह बज के पंद्रह मिनट में मैंने शुरू किया था। अभी अराउंड कितने मिनट्स हो गए हैं? अभी अराउंड हो गए हैं फोर्टी नाइन मिनट्स, पचास मिनट से कर रहा हूँ, एक बजने वाला है ऑलमोस्ट, तो कल सुबह ही डालूंगा। इस क्वेश्चन को करने के लिए क्या किया जाए, अब ये देखो क्वेश्चन जो है ये देखने में बहुत सिंपल लग रहा है पर है खतरनाक क्वेश्चन। प्रीवियस ईयर बोर्ड का क्वेश्चन है, isc में आ चुका है ऐसा क्वेश्चन और छह नंबर का आएगा अगर ये क्वेश्चन आया तो। इसमें दिया है sec x upon one plus cosec x d x, इसका इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, सबसे पहले इसको इसके इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में कर लें। सेक को लिख लें वन अपॉन कॉस, कोसेक को लिख लें वन अपॉन साइन। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा one upon cos x d x total upon one plus one upon sine x d x, sorry d x नहीं आएगा, वन अपॉन साइन एक्स, ठीक है। अच्छा, इसको अगर हम थोड़ा सा सॉल्व करके लिखेंगे तो ये कॉस एक्स ऊपर चला जाएगा, साइन एक्स ऊपर चला जाएगा, so sine x d x ऊपर आ गया, नीचे आ गया cos x into one plus sine x, ठीक है। So sine x d x ऊपर चला गया, cos x upon one plus sine x आ गया। अच्छा, अब यहाँ पे अगर हम लोग टी लेने की कुछ कोशिश करें तो क्या टी ले सकते हैं, कॉस एक्स। अगर कॉस एक्स को टी ले लें तो sine x d x d t तो हो जाएगा, लेकिन ये वाला साइन नहीं जाएगा, इस साइन को कन्वर्ट नहीं कर सकते। साइन एक्स को टी ले ले तो कॉस एक्स ना लाइक he करेगा। क्या कर सकते हैं भाई, आ, इसमें ऐसा कर सकते हैं, देखो ऐसा ऐसा दिमाग लगाते हैं, कुछ कोशिश करते हैं कुछ कन्वर्ट करने की इसको। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, कॉस एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये हो गया sine x cos x d x total upon cos square x into one plus sine x. So sine x cos x upon cos square x one plus sine x. हमने क्या किया, कॉस कॉस एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लिया। अच्छा जी, अब ये जो कॉस स्क्वायर आ रहा है, अब इसको साइन के टर्म्स में आराम से कन्वर्ट किया जा सकता है। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं as integration of sine of x cos of x d x total upon cos square x can be written as one minus sine square x into one plus sine x. अच्छा भाई, अब इसको अगर हम लोग फैक्टराइज करना चाहें one minus sine square x को, तो इसको भी फर्दर फैक्टराइज कर सकते हैं। So this can be written as integration of sine x cos x d x total upon one minus sine x into one plus sine x और one plus sine x. So one plus sine x दो बार आ रहा है, सो इसको लिख सकते हैं वन प्लस साइन एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं भाई। सो क्या किया हमने, one minus sine square x, a square minus b square की आइडेंटिटी यूज की, a minus b a plus b, one plus sine x one plus sine x क्या हो गया, वन प्लस साइन एक्स का होल स्क्वायर। अब देखो, अब ये हो जाएगा स्टैंडर्ड फॉर्मेट में कन्वर्ट। कैसे हो जाएगा भाई, अब देखो यहाँ पे अगर हम लोग यहाँ पे साइन एक्स आ गया टोटल नीचे डिनोमिनेटर में, इसको अगर टी ले ले, so cos x d x किसके बराबर आ जाएगा, ये आ जाएगा डी टी के बराबर। So cos x d x अगर डी टी के बराबर आ जाएगा तो इसको लिख सकते हैं इंटीग्रेशन ऑफ साइन एक्स हो गया t, cos x d x की जगह ये जो कॉस एक्स डी एक्स है इसकी जगह आ गया क्या, इसकी जगह आ गया डी टी अपॉन ये आ गया one minus t into वन प्लस टी का होल स्क्वायर, ठीक है। किस फॉर्मेट में आ गया, पार्शियल फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो गया, बस अब बहुत आसान हो गया। सो इसको लिख सकते हैं a upon one minus t plus b upon one plus t plus c upon one plus t का होल स्क्वायर। फिर से स्टैंडर्ड फॉर्मेट से कन्वर्ट कर देंगे, इसे कंपेयर कर देंगे और यहाँ से इसकी वैल्यू निकाल लेंगे। अच्छा, इसकी वैल्यू निकाल लेते हैं यहाँ से, तो ये क्या आ जाएगा, सो इसको लिख सकते हैं t is equals to a times one minus t था, वन प्लस टी का होल स्क्वायर, तो ये हो गया वन प्लस टी का whole square plus b times one minus t into one plus t plus c times one minus t. तो एलसीएम लेंगे और एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे। एलसीएम वैसे ही लेंगे जैसे मैंने पिछले सेकंड या फर्स्ट क्वेश्चन में आपको समझाया था, ठीक है। अच्छा भाई, अब यहाँ पे एबीसी की वैल्यू निकालनी है, तो एबीसी की वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले क्या कर देते हैं, put t is equals to minus one. T की जगह अगर माइनस वन पुट कर दें तो ये हो जाएगा minus one, minus one put करने पे ये जीरो हो जाएगा, माइनस वन पुट करने पे ये भी जीरो हो जाएगा, और टी की वैल्यू अगर माइनस वन पुट करते हैं, सो टी की जगह माइनस वन पुट करें, माइनस माइनस प्लस, तो वन प्लस वन हो जाएगा टू, तो सी की वैल्यू आ जाएगी टू सी, सो ये टू नीचे चला जाएगा, सी आ गया यहाँ पे, सो सी की वैल्यू आ गई माइनस वन बाई टू जब हमने सब्सटीट्यूट किया टी की जगह माइनस वन। अब टी की जगह प्लस वन पुट कर देते हैं, so put t is equals to one, t की जगह अगर वन पुट करेंगे तो ये हो गया one is equals to t की जगह वन पुट करेंगे तो one plus one two, two का स्क्वायर फोर, ये हो गया फोर ए। टी की जगह वन पुट करेंगे तो one minus one zero, T की जगह वन पुट करेंगे वन माइनस वन जीरो, ये हो गया पूरा जीरो। सो ए की वैल्यू आ गई यहाँ से one by four. So the value of a is one by four. A की वैल्यू निकाल ली, सी की वैल्यू निकाल ली, तीसरी वैल्यू निकालने के लिए एक्स की कोई भी वैल्यू रख देंगे, आंसर आ जाएगा। तो छोटी सी वैल्यू रखते हैं, x is equals to zero. So x की जगह अगर जीरो सब्सटीट्यूट करेंगे, सॉरी टी की जगह जीरो सब्सटीट्यूट करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा zero is equals to a. A की वैल्यू क्या है one by four plus b, b की वैल्यू हमको पता नहीं है, टी की जगह हमने जीरो सब्सटीट्यूट किया तो ये आ गया one into one, that is one ही रहेगा, और सी की वैल्यू क्या है minus one by two, so minus का वन बाई टू, टी की जगह जीरो पुट किया तो वन माइनस जीरो जीरो ही आएगा, ठीक है। सो बी की वैल्यू आ गई one by four minus one by two, तो कितना आ जाएगा one by four minus one by two, ये आ जाएगा माइनस का वन बाई टू, सो बी की वैल्यू आ जाएगी प्लस वन बाई टू, सही है भाई। वन बाई फोर का मतलब होता है point two five, one by two का मतलब होता है पॉइंट फाइव, तो point five minus point five में से माइनस पॉइंट टू फाइव माइनस करेंगे तो आएगा minus point two five, minus point two five का मतलब है माइनस पॉइंट टू फाइव का मतलब है वन बाई फोर आएगी value, one by four. So b की वैल्यू आएगी माइनस का वन बाई फोर, बी की वैल्यू आएगी माइनस का one by four, minus point five में से minus point two five minus करेंगे माइनस पॉइंट फाइव में से two point two five minus करेंगे तो आएगा माइनस पॉइंट टू फाइव, यानी माइनस वन बाई फोर। हाँ, सी की वैल्यू, बी की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन बाई फोर, ठीक है। अच्छा भाई, सो, अब इसको अगर स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लिखा जाए तो कैसे लिख सकते हैं? सो, इसको लिख सकते हैं इंटीग्रेशन ऑफ ए, ए की वैल्यू क्या है वन बाई फोर, इसको बाहर लिया, सो ये हो गया d t upon one minus t, B, B की वैल्यू क्या है माइनस का one by four integration of d t upon one plus t, C, C की वैल्यू क्या है माइनस का one by two integration of d t upon one plus t square, ठीक है। अब बस इसको हमको इंटीग्रेट करना है। इसको इंटीग्रेट करने के लिए यहाँ दिखा देता हूँ कैसे इंटीग्रेट करेंगे। सो इसको इंटीग्रेट करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको इंटीग्रेट करने के लिए ये हो जाएगा one by four log one minus t minus one by four log one plus t and one plus t का होल स्क्वायर था, है ना, वन प्लस टी का होल स्क्वायर था। अब वन प्लस टी का होल स्क्वायर के लिए क्या करेंगे, वन प्लस टी को यू के बराबर ले लो, वही सब्सटीट्यूशन लगाएंगे। सो बेसिकली आ जाएगा plus one by two into one plus t, ये आ जाएगा, ठीक है, और आखिरी में आ जाएगा प्लस सी, राइट। लेकिन अभी भी हमारा आंसर नहीं आया है। क्यों नहीं आया बाबू मुशाय? क्योंकि टी के टर्म्स में आया है। आंसर आना चाहिए किसके टर्म्स में, एक्स के टर्म्स में। तो हमने यहाँ क्या किया था, साइन एक्स को टी के बराबर लिया था, तो साइन एक्स आ जाएगा जहां जहां टी है, तो आंसर आ जाएगा one by four log one minus sine x minus one by four log one plus sine x plus one by two one plus sine x plus c. भाई बहुत जबरदस्त, बहुत तोड़ू क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को जरूर लगा के जाना, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके आने की बहुत ज्यादा संभावना है। और इसके जैसे और अगर कोई क्वेश्चन आपको बुक में मिल जाए तो वो भी जरूर लगा लेना, उसके आने की भी बहुत ज्यादा संभावना है। सो बिल्कुल तोड़ू क्वेश्चन है, प्यारा क्वेश्चन है। छह नंबर में अगर पेपर देंगे तगड़ा तो उसमें ऐसा ही क्वेश्चन आएगा। तो ऐसा क्वेश्चन आने, मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि ये क्वेश्चन आने की संभावना बहुत ज्यादा है, तो इसको करके जरूर जाना, इसको छोड़ के मत जाना, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे MIB के और मोस्ट इंपॉर्टेंट बोर्ड क्वेश्चंस को कर देंगे खल्लास खत्म। सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं, जबरदस्त तरीके से करने वाले हैं। हमारा रिवीजन बैचेस चल रहे हैं शाम को पांच बजे से, तो अगर आपने अभी तक रिवीजन बैच में एनरोल नहीं कराया है अभी भी करा लो। सैंपल पेपर कराने बचे हैं भाई, सैंपल पेपर कराएंगे वहां पे, और वो वाले सैंपल पेपर जो आने ही आने हैं, ठीक है, तो वो सैंपल पेपर तो जरूर कराएंगे ही कराएंगे। अभी तक नहीं किया है एनरोल, अभी भी कर लो, अभी भी जान बच सकती है, अभी भी बहुत कुछ कर सकते हो। सारी शीट्स मिल जाएंगी, सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, क्या पढ़ना है ये पता चल जाएगा, क्या नहीं पढ़ना ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पता चल जाएगा। तो अब टाइम वेस्ट नहीं होगा, क्योंकि अब लिमिटेड टाइम बचा है। इस लिमिटेड टाइम में अगर आप अभी भी यही कंफ्यूज हो क्या पढ़े क्या ना पढ़े, तो भाई कोर्स में एनरोल करा लो आंख बंद करके, ये तो समझ में आ जाएगा क्या नहीं पढ़ना है। फिर क्या पढ़ना है वो तो पढ़ ही लोगे, वो तो मैं पढ़ा ही दूंगा। सारे वीडियोस हैं, सारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं और लाइव लेक्चर्स चलेंगे पच्चीस छब्बीस तारीख तक, बेहतरीन, ठीक है। Take care, God bless you all, जय हिंद, बाय बाय, एंड अपना ख्याल रखिए। कल मिलते हैं, बाय।